हलो गाइज वेलकम बैक मैं हूँ आपको दोस्तियो शन स्वागा था आपको अपने जानों स्ट्राइक जोन बैट पूरा ने होने के बाद ग्रेंज के प्रॉब्लम सब के साथ आती है ग्रेंज निकलने लग जाते हैं कुछ एसस आप से हमें समझ नहीं आता कि अब इसको रि गाइज सबसे पहले हम इसको चिपकाने के लिए और यहां जो गैप है इसको भरने के यूज करेंगे एरलाइट का और कुछ लकडी के भूजे का और उसके साथ चाहिए होगा हमें कोई भी एक चीज जिस पर हम एरलाइट के दोनेट योग को अच्छे से मिक्स कर सकें तो गैज सबसे पहले हम एरलाइट के दोनेट योग को निकाल लेंगे और एक्वल अमांट में इसको मिक्स कर लेंगे दोनों को मच्छे से करेंगे मिक्स बलकुल यह से अब लगड़ी के भूसे को मिक्स में करेंगे मिक्स अच्छे से अब इसको करेंगे हम इस पर लाइए थोड़ा उपर तक आया तो घब्राइएगा ने गाईज क्यों बाद में सेंड पेपर का यूज़ करके हम उसको भी निकालने वाले हैं तो सबसे पहले आप जितना हो सा कि अच्छे से इसको भर ले गाईज जब गैप वाला पॉश्चन अच्छे से भर जाए तब हम थोड़ा एरे लाइट के यूज़ और करेंगे फिर से से मिक्स करेंगे अब जो ग्रेंज वाला पॉश्चन है जिसका ग्रेंज हमारे पास है उसके दीचे लगाके से चिपका देंगे बिल्कुल ऐसे है और गैज अगर अभी भी कहीं कड़ा रहा जाए तो वापस से थोड़ा से लकड़ी का भूसास भी हम शड़क देंगे उपर से आज़ daajz अब देख सकते हैं अभी हमारा बेट अच्छे से भर चुका आप इसको कुछ गंटे के लिए हमें दूप में शूकने तो चलिए इसे हम धूप में छोड़ देते हैं अब हमारा बैट पूरी तरीके से सूख चुका है आप यहां देख सकते हैं अब हमें लेना है एक सैंपेपर और इससे इसके उपर रब करना है ताकि जो एक्स्ट्रा लेर इसके उपर चड़ा हुआ है वह हमारा निकल जाए औ लेवल में आ चुका है बैट के बैट को और सीफ करने के लिए अब हम लेंगे प्रोडेक्शन टेप और यह इसके उपर हम अप्लाई करेंगे गाइस टीप लगाने के एक डीटेल्ट वीडियो मैंने बना रखा है अगर आप लोगों ने अब तक वो वीडियो नहीं देखा आई बुटन में उसका लिंक है आप जाके वहाँ से देख सकते हैं तो चलिए इस टेप को लगाते हैं इसमें गाइस अब आप देख सकते हैं हमारा बैट ट्रेडी हो गया है अब आप इसे यूज़ कर सकते हैं तो गाइस होप आप लोगों को वीडियो फसंद आई होगी प्लीज लाइक से और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फिर मिलेंगे मगली वीडियो में एक नए कंटेंट क कर दो आप दो भीडियो मेंस आप गईसाथ आपल सकते हैं तो